इतनी कंप्राइज होने के बावजूद भी कंपने इस्ट्रक्टर पर दिया है ग्रिप बाला डबल इनबोर डिक्षन टाइप का हैब ड्यूटे ये लगसल साथ में आप यहाँ पर दीख सकते हैं टॉप लिंग को फसाने के लिए थ्री पॉइंट लिंगेज मिल जाते हैं ज जीसमें आपको 3 पॉइंट एक्स्ट्रा मिल जाते हैं जिससे कि लूबर लेंग को आप बाल की बारी की बराबर भी सेट कर सकते हैं यहाँपर दीख सकते हैं फेंडर एड़र्श्टिंग के लिए इसमें कमपनी ने यहाँपर फेंडर सपोर्टिंग का यह रोड दिया है जिससे के fender बगेरा ना हिले, जिसमें आपको काफ ज़्यादा heavy duty वाला इसमें road देखने को मिल जाता है, दोस्तों आप लोग नोटिस कर रहे होंगे, यहाँ पर आगे सकते हैं, एक extra hole देखने को मिल जाता है, जिससे के आप इसमें double यहाँ पर देख सकते हैं, road लगाने के लिए, यह फिर tractor पर कोई भी, यहाँ पर implement, यह फिर कोई भी, modify करने के लिए आपको यहाँ पर दो extra hole देखने को मिल जाते हैं, दोस्तो कमपनी ने इस ट्रेक्टर का देख सकते हैं, फिछला हिस्सा पूरा सोनालिका और सोराज जैसे दिये हैं, जिसमें आपको oil वाले break, सामने आप देख सकते हैं, चोकोड टाइप में मत्था देखने को मिल जाता है, हिशे इसमें लगी नहीं है, लेकिन इसमें आपक आपको heavy duty hitch, साथ में आपको यहां पर मापको दिखाना चाहूँगा, इस ट्रेक्टर पर कमपनी ने सस्ती कीमत होने की बावजूद भी grip बाला devil inward reaction टाप कर यह एक्सल प्रवाइड कराया है, जो की देख सकते हैं, कुछ इस तरह company system प्रवाइड करा रही है, दोस्तो इसमें अगर बात की जा, lifting capacity की, तो इस ट्रेक्टर पर company ने दिया है, 1800 kg की भारी भरकम lifting capacity, जिससे कि इस medium ट्रेक्टर पर आप कोई भी lifting capacity वाला काम बड़ी असानी से यूज़ कर सकते हैं, आपको ट्रेक्टर बहतर performance देने वाला है, यहां पर देख सकते हैं, पिछला भी कुछ इस अगर बात की जा, इसके टायर साइज की, तो इसमें आपको 1368 का टायर साइज देखने को मिलने वाले है, दोस्तो इस ट्रेक्टर को लॉंच किया गया है, तीन सिलंडर इंजन के साथ में, जिसमें आपको इंजन दिखाना चाहूँगा, सबसे पहले टायर की बात कर लेते ह तो इसमें भी आपको MR आप का टायर देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं, 600-0-16 का टायर साइज देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आप टायर साइज भी देख सकते हैं, 600-0-16 का दिया गया है, यानि कि दोस्तो इसमें आपको कमपनी ने काफी भैदर प्रेंज साज का कॉम्बिनेशन की यह है टायरों का चलिए बात कर लेते हैं इस ट्रक्टर के इंजेन की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अल्टिनेट देखने को मिलने वाला है साथ में कंपनीज में दे रहा है डिवल टेंडम पंप जो की एक हाट डोले के लिए साथ में एक सेंसिंग के लिए मिल जाता है लेकिन जिसका हम रिव्यू कर रहे हैं यह ट्रक्टर साधा श्टेरिंग में है जिसके चलते कंपनीज में खाली हाट डोले के लिए दे रही है तो यहाँ पर देख सकते हैं हाट डोले का जो फिल्टर है आपको काफी बड़ा और मोटर द दिखाना चाहूंबा. देख सकते हैं ब्रेक के जो पाडल आपको मिलने वाले हैं कमपनी ने नॉर्माल टाप के बड़ल नहीं दिया है काफी जादा फिल्टाइब में आपको मिल जाता है जिसमें आपको ऑईल वाले बेडल देखने को मिल जाते हैं बलकि आप यहाँ भी स जिसमें देख सकते हैं ट्रक्टर का पूरा लोग कुछ इस तरह का मिल जाता है दोस्तो हमारे वीवर्स दीपक सिंग मारकोज जी ने हमें कॉमेंट किया था इस ट्रक्टर का रिव्यू करने के लिए तो यह वीडियो इस पेसल उन्हें के कॉमेंट के अधार पर अपलोड किय अगर आप भी किसी यह ट्रक्टर का रिवी देखना चाहते हैं आप भी कॉमेंट कर सकते हैं दोस्तो यहां पर आप देख सकते हैं करतार 436 की ब्रेंडिंग आपको यहां पर कुछ इस तरह की देखने को मिल जाती है जो कि करतार तो आपको 3D में क्रोम फनिस के साथ में मिल मिल जाता है जिसमें आपको चोक सिस्टम भी देखने को मिल जाता है दोस्तो इसमें आपको जो इंजिन मिल ले वाला है कंपनी दे रही है तेन सिलंडर का वाटर कोल्ड धमदार इंजिन और रिस्ट्रक्टर को लॉंच गया है पूरा-पूरा 40 HP के अंदर 2430 CC के साथ में ज एक्स्ट्रा होल देखने को मिल जाते हैं जिससे कि आप ट्रक्टर पर कोई भी इंपिलिमेंट माउंट कर सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं इंजिन ओल फिल्टर देखने को मिल जाते हैं जिससे कि आप कोई भी कटिंग मसीन बगारा या फिर इंपिलिमेंट ट्रक्ट जो कि देख सकते हैं प्लैटफार्म कुछ इस्तरे का प्लैटफार्म तो दोस्तो आपको इसमें सौराज के जैसे देखने को मिलने वाला है जो कि देख सकते हैं पूरा hydraulic lock, साथ में आपको ट्रांस्मिशन, यहाँ पर सब कुछ आपको स्वाराज की जैसे देखने को मिलने वाला है चले चलते हैं उपर और बात कर लेते हैं उपर चरणने के बाद ट्रेक्टर की उपर की विव की तो उपर का देख सकते हैं विव कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है जिसमें आपको plastic toolbox यहाँ पर दिया गया है दोस्तो इसमें आप देख सकते हैं company ने दिया है पेटियो का लीवर दोस्तो इसमें आपको dashboard मिलने वाला है यह फिर steering मिलने वाली है company दे रही है काफी ज़्यादा normal type में जिससे की काफी ज़्यादा heavy duty service भी देने वाले है यहाँ पर आप देख सकते हैं जो company ने steering प्रोवाइड कर आया है four spoke wheel देखने को मिल जाता है बीच में आपको करतार की branding यानि की logo बगार भी देखने को मिलने वाला है यहाँ पर देख सकते हैं company दे रहा है dashboard analog type में जिसमें आपको engine के पूरे 3000 rpm और इसमें आपको harvards meter digital में नहीं analog type में देखने को मिलने वाला है दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस trucktor की SFC यानि के diesel खपत तो यहाँ देख सकते हैं इसमें आपको जो SFC मिलने वाली है मातर 25.1 gram kilowatt पर घंटे के SFC देखने को मिलने वाली है यानि कि दोस्तों देखा जातों यह trucktor सौराज से काफी जादा कम diesel खपत करने वाला है और अच्छा खासा mileage देने वाला है यहाँ पर देख सकते हैं plastic के toll box दिया गया है जिससे कि आप आना penches ये कोई भी toll box इसमें रख सकते हैं चलिए बात कर लेते हैं इस तरफ की तो यहाँ पर मापको दिखाना चाहूँगा hydraulic control के लिए खाली आपको दो lever देखने को मिलने वाले हैं जो कि drop control lever आपको बाहर की तरफ और position control lever आपको अंदर की तरफ देखने को मिल जाता है चलिए बात कर लेते हैं इस तरेक्टर के सामने के विवगी साथ ही जानेंगे brake, clutch, साथ में आपको transmission यहाँ पर देख सकते हैं इस तरेक्टर पर आपको जो transmission मिलने वाले हैं कंपनी दे रही है center shift gearbox जिसमें आपको full party यहाँ आट प्लस दो का gearbox देखने को मिल जाता है यहाँ पर देख सकते हैं जो लंबा वाला lever आपको मिलने वाला है 1,2,3,4 वाल लीवर देखने को मिल जाता है और उसे के नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको high और low gear देखने को मिल जाता है oil वाले brake दिये गये हैं साथ में यहाँ पर मापको दिखाना चाहूँगा तो देख सकते हैं इसमें आपको light के control साथ में आपको stopper switch बेगारा सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाता है दोस्तो इसमें आपको clutch के pedal मिलने वाला है company दे रहा है normal type का जिसमें आपको single clutch देखने को मिलने वाला है अब दोस्तो single clutch का मतलब यह रहता है उसेमें आपको tucked plate साथ में आपको एक pressure plate रहती है यानि कि इसमें आपको सब पूस सिंगल सिंगल दिया हुआ रहता है चले दोस्तो बात कर लेते हैं इस ट्रेक्टर के पूरे लुक की दोस्तो ये था करतार के तरफ से रिसर्टली लॉंच किया गया 40 HP में सस्ते कीमत के साथ लटेश्ट 2024 मॉडल दोस्तो अगर बात किजा इस ट्रेक्टर के पूरे तो ये ट्रेक्टर आपको 6,40,000 के आसपास मिलने वाला है और ये प्राइज आपके स्टेट के इसाप से कम ये फिर जादा भी हो जगती है डिपेंड करता आप कौन से मॉडल और किसी स्टेट से ले रहे हैं तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें इसी तरह के नए नए वीडियोस देखने के लिए तो मिलते हैं दोस्तो अंगली वीडियो में अंगली जानकारी के साथ